आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
देखिए क्वेश्चन दिया है कि ए, B तथा C तीनों गेंदों को h ऊंचाई से क्रमशः ऊपर की ओर, B को नीचे की ओर, तीसरा C को क्षैतिज दिशा में समान वेग से फेंका जाता है, तो उनके धरातल में टकराने के समय की गतियों के बीच क्या संबंध होगा, ये पूछा जा रहा है। विकल्प में दिया हुआ है कि VA, VC और VB का मान बराबर होगा, तीनों का वेग बराबर होगा बोला है पहले विकल्प में। दूसरे विकल्प में बोला है कि VA का मान ज़्यादा होगा जबकि VC का मान उससे कम और VB का मान सबसे कम। तीसरे विकल्प में बोला है कि V V A और VB का मान बराबर और VC का मान उन दोनों से कम होगा। विकल्प जो है वो बोला है कि VA का मान सबसे कम, VC का मान उससे ज़्यादा और VB का मान सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, कौन सा मान यहाँ पर सही होगा वो हमें देखना है। देखिए ये स्थितियाँ जैसे दी गई हैं, हम पहले बना लेते हैं उनके लिए उनकी स्थितियाँ। ठीक, चलिए इसके लिए मान लिया हमने उनकी स्थितियाँ। ठीक है, इसी तल से मान लीजिए ये नीचे की तरफ एक तरह से प्रक्षेपित की जाती हैं या अलग अलग दिशाओं में प्रक्षेपित की जाती हैं। ए की बात की जाए तो ए के लिए उसकी दिशा कुछ इस तरह होगी कि ए हमने कुछ इस तरह से बना दिया। ठीक है, ए यहीं से फेंका जा रहा है, बोला है ऊपर की ओर, किस वेग से, नियत वेग यू से। ठीक, समान वेग से फेंके जाते हैं तो ए की अगर बात की जा रही है तो यहाँ पर भी उसका वेग यू होगा। ठीक, दूसरा अगर B की बात की जा रही है, B को हम कुछ इस तरह से ले लेते हैं अलग कलर में ताकि हमें समझ में आए। ये है B गेंद, नीचे की दिशा में फेंका जा रहा है। ठीक है, नियत वेग यू से ही, तो इसके लिए भी इसका वेग क्या हो जाएगा, यू ही होगा। और तीसरा है C, तो C को हम अगर हम यहाँ पर बताना चाहें तो C कुछ इस तरह से प्रदर्शित होगा। ठीक है, C गेंद यहाँ पर है वो क्षैतिज दिशा में फेंकी जा रही है तो क्षैतिज दिशा हम बना देते हैं, और कितने वेग से, वो भी यू वेग से ही नीचे की ओर फेंकी जा रही है, मतलब प्रक्षेपित की जा रही है। ठीक है, अब यहाँ पर हम बोलें धरातल से टकराने के समय की गति के बीच संबंध क्या होगा वो पूछा जा रहा है। अब देख लीजिए इसके लिए हम क्या करते हैं, अगर हम सबसे पहले ए की बात करें तो ए क्या होगा, ए अगर उस बिंदु से प्रक्षेपित हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर हम इसे चलिए बोल देते हैं बिंदु ओ को ही प्रदर्शित करते हैं तीनों अपनी स्थितियों को, ओ से प्रक्षेपित होती हैं, ठीक है, ए अगर ऊपर की ओर प्रक्षेपित होता है बिंदु ओ से तो क्या होगा, ऊपर की तरफ जाएगा, एक अधिकतम ऊंचाई वह प्राप्त करेगा, उसके बाद उसका वेग शून्य होगा अधिकतम ऊंचाई पर, फिर वापस से जब वो उसी स्थिति पर आएगा, मतलब हम कुछ इस तरह से इसे समझाएं, देखिए ऊपर की तरफ ये पहले तो गति कर रहा है, एक स्थिति पर आकर उसका वेग शून्य होगा और वापस से वो इसी बिंदु पर आएगा। जब वो वापस उसी बिंदु पर आता है तो हम ये कह सकते हैं कि उसका वेग तो अभी भी नियत होगा। ठीक, अब उसकी दिशा हालांकि नीचे की ओर हो गई है तो यू वेग उसके लिए नीचे की ओर होगा, ये हमने मान लिया। अब वापस जब प्रक्षेपण बिंदु पर वो पहुंचा है तब भी उसका वेग यू है। अब इस तरह से पृथ्वी से टकराते समय उसका वेग अगर हम देखें तो इसे हम देखेंगे गति के तृतीय समीकरण से। ठीक है, तीसरा समीकरण हमें क्या बताएगा, ये बताएगा हमें अगर हम इसके वेग को कह रहे हैं, ठीक है, धरातल से टकराते समय अगर ए के वेग को हमने वी ए कहा, ठीक, तो वी ए का यहाँ पर होगा स्क्वायर, यहाँ पर प्रारंभिक वेग कितना था, यू था, यू का स्क्वायर हमने कर दिया, दो जी हमने करा, गुरुत्वीय त्वरण से प्रभावित होगा, और यहाँ पर उसकी ऊंचाई अगर हम देखें तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ऊंचाई हम बना लेते हैं पृथ्वी तल से उसकी ऊंचाई, यहाँ पर कितनी h हम ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर ऊंचाई का मान शून्य रहेगा और यहाँ पर ऊंचाई का मान h बराबर h होगा। तो तय की गई दूरी को ही बता रहा है, तो यहाँ पर हम ले लिख दिया इसे h के रूप में, ठीक। तो ये पहले किसके लिए मान हो गया, ए गेंद के लिए। ए गेंद के लिए उसका वेग हो गया टकराते समय की स्थिति पर, तो इसका मान बनता है यू स्क्वायर। तो पहले का सूत्र हमें मिल गया यू स्क्वायर धन दो जी एच वर्गमूल के अंदर वी ए का वेग का मान होगा, ठीक है, पहली गेंद के लिए। दूसरी गेंद के लिए सेम बात कर देते हैं, तो बी गेंद बी है, बी यहाँ पर क्या हो रहा है, अब वो नीचे की ओर फेंका जा रहा है, नीचे की ओर फेंका जा रहा है, उसका वेग अब भी यू है, ठीक है। यहाँ भी हम गति के तृतीय समीकरण का ही उपयोग करेंगे, उसके हिसाब से अगर हम वी के वेग को देखें तो बी के वेग को यहाँ पर वी स्क्वायर के रूप में प्रस्तुत किया जाएगा, जिसका मान होगा यू स्क्वायर धन यहाँ पर होगा दो जी एच के रूप में, ठीक है, उतनी ही ऊंचाई होगी। हाँ, तो यहाँ पर वी बी का मान हम देखें तो ये भी आता है यहाँ पर यू स्क्वायर धन दो जी एच के रूप में, और यहाँ पर होगा वर्गमूल। जो दिखा रहा है ये भी समीकरण दो को ही दिखा रहा है, ठीक, समीकरण दो भी मिल गया हमें। अब तीसरे के लिए बात करें हमारे लिए गेंद सी, ठीक है, तो तीसरा हमारे लिए होता है सी के रूप में। अब हम इसका वेग देखें तो क्षैतिज रूप में इसका वेग जो है यू एक्स के रूप में, मतलब सिर्फ क्षैतिज दिशा में हम कह रहे हैं यू है, जबकि ऊर्ध्वाधर दिशा में देखें यू वाई के रूप में देखें तो आता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें इसके वेग को, यहाँ भी गति के तृतीय समीकरण का ही उपयोग करेंगे, इसे वी सी का स्क्वायर हमने कह दिया और यह यहाँ पर बनता है यू स्क्वायर धन यहाँ पर दो जी एच के रूप में, ठीक। यू का मान अगर हमने ऊर्ध्वाधर स्थिति पर देखा है यू वाई के रूप में प्रस्तुत करेंगे और इसका मान यहाँ पर यू वाई के रूप में अगर हम देखते हैं तो ये शून्य होगा, तब हम वी सी की स्थिति बता सकते हैं टकराते समय पर। तो वी सी के लिए केवल हम इसके मान को देखें तो ये आता है वर्गमूल के अंदर दो जी एच के रूप में, ठीक है। तो तीसरा समीकरण से भी हमें मिल गया वी सी के लिए उसका वेग धरातल पर टकराते समय की स्थिति के लिए, ठीक। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ पर दिख रहा है वी ए, वी बी और वी सी, तो हम तीनों की तुलना कर देते हैं तीनों समीकरणों से, ठीक। यहाँ पर हम बोलें तो वी ए और वी बी का जो मान है वो बराबर दिख रहा है हमें। का मान देखें तो वी सी का मान यू स्क्वायर के नहीं होने के कारण उसका मान कम हो जा रहा है, तो यहाँ पर वी सी का मान सबसे कम होगा। तो एक कंडीशन हमें मिल गई है कि गेंद ए गेंद बी के लिए उसका वेग धरातल पर टकराते समय समान होगा, जबकि सी गेंद का वेग जो होता है वो कम होता है, ठीक है, इन दोनों की अपेक्षा। यहाँ पर देख ले विकल्प में, तो विकल्प हमें जो दिख रहा है विकल्प सी, ये इस संबंध को कि उसके धरातल से टकराने के समय की गतियों के बीच संबंध को सही प्रदर्शित करता है विकल्प सी। यही प्रश्न का उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।